योग शास्त्र में विवेकख्याति की बात आती है, उसमें इस विषय को विस्तार से बताया है। मन में चैतन्य का प्रतिबिंब जिसको चिदाभास कहते हैं, तो सुखी दुखी होने वाला यह चिदाभास होता है। देखो, सुख दुख की उपलब्धि वृत्ति में है, ये वृत्ति अपने आप में जड़ है, लेकिन ये जड़ वृत्ति को चेतना प्रदान करता है यह चैतन्य का प्रतिबिंब, और फिर दुखी होता है यह चेतना का प्रतिबिंब जिसको चिदाभास कहते हैं। तो हमको इनको अलग करना, इसको कहते हैं विवेकख्याति। देखो, जैसे आप आ, पानी के सामने खड़े हो और पानी में आपका प्रतिबिंब है, और पानी को हिलाया तो प्रतिबिंब हिलता हुआ दिखेगा, लेकिन हिल नहीं रहा है वो, क्योंकि है ही नहीं। इसी प्रकार से सुख दुख के जो अनुभव हो रहे हैं ये मन के है, उसके साथ तादात्म्य ना करो तो सुखी दुखी व्यक्तित्व निर्माण नहीं होगा। इसको कहते हैं विवेकख्याति। तो साधना करने वाला कौन है? यह जीव है। और जीव को क्या समझना है? यही समझना है। देखो, बिल्कुल सरल बात है, कठिन नहीं है महाराज। तो कैसी साधना करे? कौन है जीव? पति जीव है और आदमी चैतन्य है। तो साधना कौन करेगा? आदमी साधना नहीं करता, परमात्मा को साधना नहीं करनी, जीवात्मा को करनी है। तो साधना किसको करनी है? आदमी को नहीं, पति को करनी है। तो क्या पति को साधना करनी है? डोंट टेक वाइफ सीरियसली, बस हो गई, आप मुक्त हो गए। इसीलिए बिंबभूत आत्मत्वयासी आत्मत्वेतु परिपूर्ण, मनुष्य के पुरुष के रूप में तुम परिपूर्ण हो, पति के रूप में तुम अपूर्ण हो गए हो। इसीलिए समझ लो, एक गलती कर ली, अब दूसरी गलती मत करना, झगड़ा करना या डाइवोर्स करना, कुछ नहीं होगा उससे। फिर आगे क्या कहते हैं? पंचकोशांचा जाणता हा आत्मा जाण आयता हा अनुभव घेता तत्वता पाहून निसंग तू होशी। देयरफॉर ये पंचकोशों को जो जानने वाला है वह अपना स्वरूप अपने आप में परिपूर्ण आयता माने बिना किसी प्रयत्न के निर्मित हुआ है, कोई उसमें प्रयत्न नहीं। देखो, आयता माने फ्री, विदाउट एनी एफर्ट।
पंचकोशांचा जाणता आत्मा जाण आयता हा अनुभव घेता तत्वता। जब इसको आप ठीक से तत्व रूप से समझ लोगे, पहचान लोगे, तो पाहुन निस्संग तू होशी, तो समझ में आएगा कि अटैचमेंट, आसक्ति यह भ्रांति है। कोई किसी से आसक्त नहीं है, कोई किसी पर परावलंबित नहीं है। समझदारी की बात है। हम अपने देह से भी आसक्त नहीं है। बचपन के देह का हमने त्याग किया तो क्या रोए? जवानी के देह का त्याग किया तो हम रोए नहीं, क्योंकि किसी के साथ हम आसक्त नहीं है। कितने सपने आके चले गए, किसको पकड़ के रखा है? नहीं पकड़ सकते। मन में जितने सुख दुख है उसके भी हम हमेशा नहीं रहते। सुषुप्ति में सबका त्याग हो जाता है। इसीलिए महाराज पंचकोशांचा जाणता आत्मा जाण आयता हा अनुभव घेता तत्वता, तो इसको आप पहचान लो कि जो प्रकाशक है वो प्रभावित नहीं होता। देखो, ये बड़ा सिंपल सिद्धांत है। रूप रंग के द्वारा दृष्टि प्रभावित नहीं होती, इंद्रियों के द्वारा मन प्रभावित नहीं होता, सुख दुख के द्वारा बुद्धि प्रभावित नहीं होती, मैं के द्वारा चैतन्य प्रभावित नहीं होता। पाहुन निसंग तू होशी। अब आगे कहते हैं, पंचकोशांचा अनुभव आत्मा जाणतो न दिसे ठाव, परितयाचा अनुभव स्वयं एव नाही होय कैसा। अब यहाँ एक प्रश्न उठा करके उसका उत्तर देते हैं। पंचकोशांचा अनुभव आत्मा जाणतो न दिसे ठाव। ठीक, पंचकोश तो दिखते हैं, पंचकोश है, और जो आत्मा इस पंचकोशों को देख रहा है वो तो कहीं दिखता ही नहीं। देखो, मानी इसमें परेशानी क्या है? परेशानी एक ही है कि हम आ, आत्मा को अनात्मा भाव से ग्रहण करना चाहते हैं। देखो, कल परसों एक सज्जन हमको मिले अंग्रेज, उसका यही था कि मुझे अंदर जा कर के अपने स्वरूप को पहचानना। हमने कहा ये अंदर बाहर कुछ नहीं होता, अपने दिमाग से अंदर बाहर हटा हटा डालो, ये केवल काल्पनिक है, संदर्भ से है। देखो, हम इस कमरे के अंदर बैठे हैं, बाहर पेड़ पौधे हैं, तो ये अंदर बाहर ये कमरे की जो दीवारें हैं उसके कारण है। इसी प्रकार से मैं देह के अंदर हूँ, दुनिया बाहर है, इसका कारण हमने देह के दीवारों को सत्य माना है। इसीलिए अपने स्वरूप का अनुभव अनात्मा भाव से नहीं होता। ठीक।